नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, रात को एक गिलास दूध के साथ ये चूर्ण लेने से 10 दिनों में स्फूर्ति बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, रक्त साफ होगा, शरीर में ताकत उत्पन्न होगी। यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। आज हम आपको बता रहे हैं पांच औषधियों के ऐसे चूर्ण के बारे में जो आपके शरीर का कायाकल्प कर सकता है। अगर आप थकान और कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो आप आयुर्वेद की सहायता ले सकते हैं, जिसकी मदद से थकान और कमजोरी जड़ से गायब हो जाएगी। तो आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ एक ayurvedic नुस्खे। आज हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताएंगे जो आपके शरीर में ताकत और स्फूर्ति भर देगा और आपको थकान और शारीरिक कमजोरी से दूर रखेगा। यह उपाय शारीरिक श्रम करने वालों के लिए उपयोगी है। इस उपाय को कुछ समय करने के बाद से ही आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। आपके शरीर में अचानक स्फूर्ति आ जाएगी। यह कमजोरी और थकान मिटाने का रामबाण उपाय है। जी हाँ, इसके लिए नोट कीजिए आवश्यक सामग्री: 20 ग्राम अश्वगंधा, 40 ग्राम शतावर की जड़, 30 ग्राम इलायची, 30 ग्राम मुलेठी, 10 ग्राम लौह भस्म। यह सभी सामग्री आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान पर आप जाकर के ले सकते हैं। इसको बनाने की अब विधि जान लीजिए। सभी सामग्री को अच्छी प्रकार से आपको बारीक मिक्सर में कूट लेना है। जी हाँ, मिक्सर की सहायता से आपको इसको बारीक चूर्ण बना लेना है। इस चूर्ण को एक कांच के बर्तन में भर करके रख लेना है। अब आ जाती है बारी सेवन की विधि की, क्योंकि आपके औषधि बन के इस प्रकार से तैयार हो जाती है। रोजाना सुबह एक गिलास गर्म दूध में एक छोटा चम्मच से लगभग दो ग्राम की मात्रा में डाल करके आपको पी जाना है इसे। रात को सोने से पहले भी ऐसा ही करना है। इसका सेवन करने से शरीर में 10 दिनों में आपको इसका फर्क महसूस होने लगेगा। इससे स्फूर्ति बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, रक्त साफ होगा, शरीर में ताकत उत्पन्न होगी। इस चूर्ण का सेवन स्त्री और पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। यह दोनों के लिए लाभकारी औषधि है। जी हाँ, बस इसको प्रयोग करने का आपको ध्यान रखना है। आपके लिए बेहद ही कारगर औषधि के रूप में यह कार्य करेगी। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।